अगर देखो बिजनेस करने का तरीका होता, अगर आप फुटपाथ पे कितने भी अच्छे, कितने भी अच्छे क्वालिटी का अगर आप फूड बेच दो या मिल्स बेच दो, भाई रहेगा तो वो फुटपाथ वाला ही है कि नहीं है। और तुम्हारे पास ऐसे नहीं है कि अंबानी अडानी आएंगे खाने के लिए। अगर आपके पास वही सेम फूड अगर आप अच्छी इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ बेचते हो, अच्छे इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ, तो सेम फूड जो है ना वो लगभग हाई क्वालिटी का लोग उसके लिए लाखों रुपये पे करने के लिए तैयार हो जाएंगे। सेम ऐसा ही होता है, हर जगह देखने को मिलता है। अभी मैं आपको बता दूं, रिलायंस इंडस्ट्री भारत की सबसे बड़ी कंपनी, जिस कंपनी का कस्टमर होगी, सोच सकते हो वो कंपनी को कितना बड़ा प्रॉफिट देखने को मिल रहा होगा। पहली कंपनी, भारत की सबसे बड़ी कंपनी, और भारत की दूसरी सबसे बड़ी कंपनी यूपीएल केमिकल की सबसे बड़ी कंपनी, जिसने लगभग डेढ़ लाख परसेंट से भी ज़्यादा रिटर्न देखा, दे रखा है। यहाँ पर देख सकते हैं one lakh thirty six thousand percent का रिटर्न, एक lakh thirty six thousand percent का रिटर्न। सोच लो, इतनी बड़ी प्रॉफिट देने वाली कंपनी जिस कंपनी का कस्टमर बन सकती है, मतलब ये कौन है, ये जो कंपनी मैं आपको बता रहा हूँ ये कस्टमर है कौन से दूसरी कंपनी के, भाई सोच लो वो कंपनी कितना रिटर्न निकाल के दे सकता है। महिंद्रा जिस कंपनी का कस्टमर होगा उसको कितना बड़ा बेनिफिट होता होगा, जब ये लोग इतना कमाते होते हैं वो कितना कमाएंगे भाई, सोच लो, है कि नहीं है। यही चीज़ आप सोच सकते हो कि जिस होटल का आप बोल सकते हैं, जिस होटल का जितने भी वेटर्स वगैरह अगर मान लेते हैं वो लाखों में कमाते हैं, तो उसके जो ऑनर्स होते हैं, मैनेजर होते हैं, आपको क्या लगता है वो हज़ारों में कमाते होंगे? नहीं, वो उससे ज़्यादा कमाते होंगे। यहाँ पर आप अगर मैं आपको बता दूं तो वर्ल्ड वाइड के सबसे बड़े बड़े कंपनी जो है इस कंपनी के क्लाइंट हैं हमारे भारत देश में है। सोच लो, सबसे पहले नंबर पे रिलायंस का नाम आता है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो सबसे पहले नंबर पे रिलायंस इंडस्ट्री का नाम आता है। उसके बाद हिंदुस्तान यूनिलीवर, ये कोई छोटी मोटी कंपनी है, बहुत बड़ी कंपनी है, लेकिन ये भी केवल क्लाइंट है, ये भी क्लाइंट है। सोचो जब ये कंपनी इतना कमा सकती है तो ये कंपनी जिस कंपनी के अंडर से प्रोडक्ट लेती है वो कंपनी कितना कमा लेती होगी। लुपिन, आप सोच सकते हैं लुपिन वो कंपनी जिसने दो रुपये से स्टार्ट हुआ था दो हज़ार रुपये तक गया था। सोच लो केवल दो रुपये का शेयर अगर आपने खरीद लिया लकीली और वो दो हज़ार रुपये हो गए तो कहाँ से कहाँ जा सकता है। आप देख सकते हो बिरला हो गया या और देख सकते हो बायोकॉन हो गया, ये बी बी एस एफ भी देख सकते हैं केमिकल की स्टॉक है। यू पी एल देख लो, निफ्टी फिफ्टी की कंपनी है, इतने बड़े जिसने डेढ़ लाख परसेंट के आसपास रिटर्न देने की कोशिश की है। और ये जितने बड़े बड़े ब्रांड वगैरह दिख रहे हो ना, ये आधे से ज़्यादा तो फॉरेन है भाई, आधे से ज़्यादा तो फॉरेन है, आधे से ज़्यादा। और ये इतने बड़ी बड़ी कंपनियों को जो है ना अपने अंदर काम करती है। ये कौन सी कंपनी आपको पता होना चाहिए, तो ये है दीपक नाइट्रेट। ये है दीपक नाइट्रेट, बहुत बड़ी इंडस्ट्री जो लगभग जो है फोर टाइप की केमिकल बनाती है और पूरे भारत में और मतलब इंटरनेशनल मार्केट में भी सप्लाई वगैरह करती है। लगभग देख सकते हैं 75% यहाँ पर आपको मार्केट शेयर बताया जा रहा है ऑप्टिकल ब्राइटनिंग एजेंट में है, और 60% ग्लोबल मार्केट शेयर में आपको बताया जा रहा है। 80% यहाँ पर मार्केट शेयर देख सकते हो सोडियम नाइट्रेट में आपको बताया जा रहा है। मतलब ये पूरे भारत में फैला हुआ है। आप सोच सकते हो इतनी बड़ी बड़ी कंपनियों के साथ जो है ये क्लाइंट मतलब बहुत जो इनके है, मैं आपको बोलूँगा कि रिलायंस इंडस्ट्री एक ऐसी इतनी बड़ी कंपनी है कि जिसको बहुत भारी मात्रा में ये सारे जो ये चाहिए होते हैं, रॉ मटेरियल बोल लो या प्रोडक्ट बोल लो, ये बहुत भारी मात्रा में चाहिए होता है। यूपीएल इतनी बड़ी कंपनी है कि जिनके पास अगर थोड़ा प्रोडक्ट दो तो काम चलेगा नहीं, वो बहुत बड़े बल्क डील करते हैं भाई। और ये कंपनी का मार्केट कैप तो देखो अभी लगभग ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास हो चुका है। लोग बोलेंगे भाई सॉरी थर्टी थाउजेंड के आसपास। अब मेरे जबान से ट्वेंटी थाउजेंड निकल गई, लेकिन मैं सॉरी नहीं बोलूँगा। क्यों? क्योंकि जब ट्वेंटी थाउजेंड कंपनी का मार्केट कैप था तब से मैं फॉलो कर रहा है, इस वजह से मेरे दिमाग में बैठ गया, बस उतना ही है। जब ट्वेंटी थाउजेंड था उससे भी पहले मैं इसको फॉलो करते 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 और आज के डेट में कंपनी बहुत बड़ी बनते जा रही है। इसका रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड तो देख सकते हो लगभग फोर्टी परसेंट के आसपास है, मतलब जितना पैसा इस कंपनी के आसपास उसका कैपिटल का लगभग जो है फोर्टी परसेंट ये निकाल लेती है। रिटर्न ऑन इक्विटी मतलब आप जो इक्विटी देखते हो ना, आप एफडी पे कितना रिटर्न मिलता समझ में आती है, वही चीज इक्विटी में कितना रिटर्न मिलता है तो देख सकते हो लगभग थर्टी नाइन पॉइंट सिक्स मतलब बोल देते हैं फोर्टी परसेंट के आसपास चलेगा दोनों। और आप देख सकते हो निफ्टी फिफ्टी की जितनी कंपनी है लगभग शायद मे भी मैं आपको बोलूंगा शायद ही आपको जो है फोर्टी परसेंट का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और इक्विटी देखने को मिलेगा, मे भी मैं आपको बोल रहा हूँ। लगभग 65 परसेंट के हिसाब से ये कंपनी जो है आपको कंपाउंडिंग करके देती है। 65 परसेंट के हिसाब से अगर आप एक लाख रुपए भी लगा देते हो 20-25 साल के लिए तो लगभग 4 से 500 करोड़ बन जाएंगे 65 परसेंट के कंपाउंडिंग के हिसाब से, सोच लो। लेकिन शॉर्ट टर्म में नहीं बनने वाला, मैं आपको बोल देता हूँ शॉर्ट टर्म में कुछ भी हो सकता है, कभी भी मार्केट में गिरावट हो सकती है। पीडीलाइट के बाद देख सकते हो आरती इंडस्ट्री ने लगभग लाख परसेंट का रिटर्न दिया। उसके बाद देख सकते हो आप दीपक नाइट्रेट थर्ड नंबर में खड़ी है ये कंपनी यहाँ पर अभी। अगर आप सही तरीके से कंपनियों को सर्च करना चाहते हो या देखना चाहते हो कौन सा बेटर है, याद रखो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कौन सा गुड है, मैं बेटर की बात करता हूँ, कभी भी मैं बेटर की बात करता हूँ। देखो जब बचपन में जब बच्चे होते हैं ना तो उनको बताया जाता है कि नहीं गुड है, बेस्ट है, बेटर है, ये सारी चीज़ उनको सिखाया जाता है। लेकिन जैसे जैसे बड़े होते जाते हैं ना उनको ये सब सारी चीज़ें जो है ना इरेज करवा दिया जाता है, भूल जाते हैं। तो मैं ये नहीं बोलता हूँ कि वो कंपनी अच्छी नहीं है, मैं ये बोला उससे ज़्यादा बेटर अच्छा कंपनी खरीदने की कोशिश करो। अभी देख सकते हो आरती इंडस्ट्री उससे बड़ी कंपनी है, अच्छी कंपनी है, है कि नहीं है। लेकिन उसके साथ देख सकते हैं एल्कम अमाइंस भी है। आप देख सकते हैं दीपक, दीपक नाइट्रेट की बात करते हैं तो लगभग 2016 में यहाँ पर देख लीजिए 2016, 17, 18, 19, 20 तक आपको बताया जाएगा। ध्यान से देखेंगे यहाँ पर, ध्यान से। अब देखो ये आरती है, पहले इस कंपनी का देख सकते हो लगभग 2000 के आसपास था, अभी देख सकते हैं ध्यान से देखेंगे तो लगभग देख सकते हैं पहले कितना था, 3000 के आसपास था, 3000 से अभी कितना है तो लगभग देख सकते हैं 4100 के आसपास देखने को मिलेगी। ये आरती इंडस्ट्री है। अब दीपक की बात कर लेते हैं, दीपक केवल यहाँ पर देख सकते हैं लगभग जो कितना था 1400 के आसपास यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, सही है। ये मैं आपको क्या बता रहा हूँ, पेयर कंपेरिजन बता रहा हूँ। अब उसके बाद देख सकते हैं 1400 से अभी कंपनी आ चुकी है 4229, मतलब दीप सॉरी आरती इंडस्ट्री को भी टक्कर दे दिया, आरती इंडस्ट्री से भी एक कदम आगे निकल गए। देखो ये प्रॉब्लम ये नहीं है कि एक कदम आगे निकल गई, प्रॉब्लम ये है कि जिस कंपनी देख सकते हो ये पेरेंट्स बोल सकते हैं ये कंपनी बहुत बड़ी थी और ये बच्चा था, मतलब आरती इंडस्ट्री के सामने दीपक नाइट्रेट बच्चा था। और आज के डेट में यहाँ पर देख सकते हो दीपक नाइट्रेट और आरती इंडस्ट्री को अगर देखोगे तो लगभग दीपक नाइट्रेट एक कदम आगे निकल गया है, एक कदम आगे निकल गया है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ आरती इंडस्ट्री अच्छी नहीं है, मैं ये बताना चाहता हूँ कौन सी कंपनी अभी आपको बेटर रिटर्न निकाल के दे रही है। और एल्कम अमाइंस की तो बात ही छोड़ो भाई, ये तो जहाँ थी वहाँ पर ही है अभी भी। देखोगे तो लगभग दीपक नाइट्रेट पिछले एक महीने से थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिली थी, लगभग बहुत ज़्यादा रैली देखने के बाद थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिली थी एक महीने पहले। एक महीने पहले ठीक मैंने यहाँ पर वीडियो बनाया और आप लोगों को बताया था यहाँ पर, अगर आप सही तरीके से देखोगे।
देख सकते हैं, पहले तो डेट दिखा देता हूँ भाई, ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये रहा आपके सामने डेट, डेट के बाद भी यहाँ पर देख सकते हैं वन मंथ अगो आपको बताया जा रहा। अब वीडियो को प्ले करके देखते हैं तो ज़्यादा सेटिस्फेक्शन आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि वहाँ पर बताया जाता है ओपनली, है कि नहीं। वीडियो थोड़ा स्लो में रहेगा क्योंकि जल्दी जल्दी निकल जाएगा। देखिएगा टारगेट
जो इतनी अच्छी खबर है, दो हज़ार तीन सौ रुपये का टारगेट बताया गया है, मतलब बहुत अच्छा भाई, बहुत अच्छा। जब ये लगभग 400 के आसपास था तब से इसके ऊपर ध्यान है हमारा, तब से। और आज के डेट
देख सकते हो जब क्या बताया गया, दो हज़ार तीन सौ रुपये आपको बताया गया। कितना बताया गया आपको, दो हज़ार तीन सौ रुपये बताया गया। अगर नहीं देख पाया सही से वीडियो फिर दिखा देता हूँ, कोई दिक्कत की बात नहीं, ज़्यादा अच्छा से देख पाओगे।
इतनी अच्छी खबर है, दो हज़ार तीन सौ रुपये का टारगेट बताया गया है, मतलब बहुत अच्छा भाई, बहुत अच्छा।
देखो जब ये स्टॉक लगभग one thousand eight hundred eighty eighty two rupees के आसपास देखने को मिला था, हालांकि गिरावट भी थी, 2000 के ऊपर ये स्टॉक जा चुका था तभी मैंने इसको बताया था। और लगभग स्टॉक मैंने इस भी, इस वीडियो में मैंने ये भी बताया कि लगभग जब ये स्टॉक जो लगभग 400 के आसपास था तब से ये स्टॉक्स को अब फोकस किया जा रहा है यहाँ पर हमारे यहाँ पर। और आज मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि लगभग 2300 का टारगेट एकदम अचीव हो चुका, लगभग 20-25 रुपए का यहाँ पर आपको डिफरेंस देखने को मिला, 2300 रुपीज़। सोच सकते हो जब 1800 रुपये के आसपास देखने को मिला था। हालांकि जी ये तो रेडार 400 के ऊपर से है, और हालांकि बेचना तो एकदम ही नहीं है भाई, दिमाग में बैठाओ लोग, बेचना बिल्कुल नहीं है ऐसे ऐसे स्टॉक को, मतलब बेच दोगे तो मतलब ज़्यादा नुकसान हो जाएगा भाई। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो सही है, एक महीने पहले अगर देखोगे तो थोड़ी बहुत स्टॉक में थोड़ी बहुत मुझे लगता है करेक्शन था। यहाँ पर देख सकते हैं टॉप लेवल से थोड़ी बहुत पाँच परसेंट के आसपास गिरावट देखने को मिल रही थी, देख सकते हैं पाँच परसेंट के आसपास गिरावट देखने को मिल रही थी यहाँ पर। इससे पहले भी आपको बताया गया था जब ये फोर हंड्रेड रुपीज़ के आसपास था तब देख सकते हैं दीपक नाइट्रेट लगभग फोर हंड्रेड एटी थ्री रुपीज़ के आसपास था, तभी यहाँ पर देख
वो स्टॉक यहाँ आपके सामने है दोस्तों, दीपक एनटीआर। ये स्टॉक का प्राइस बहुत अच्छा और बहुत स्पीड से नहीं लेकिन स्मूथली इंक्रीज होगा, लेकिन भाई प्रॉफिट तो आपको बहुत अच्छा देगा, ये मैं बोल दे रहा हूँ। देखिए दो तरीके के स्टॉक होते हैं, एक क्या होता है जो बहुत स्पीड जाता है, आईआरसीटीसी बहुत स्पीड जा रहा है, लेकिन एक स्टॉक क्या होता है भले ही वो थोड़ा टाइम ले लेकिन आपको अच्छा प्रॉफिट तो दे ही के जाता है, ठीक है। तो ये वो स्टॉक है जिसका प्राइस इंक्रीज होने वाला है दम भर, दम भर। अगर एक दो खरीदोगे तो कुछ प्रॉफिट नजर आएगा नहीं, दम भर खरीदो भाई, तब जाके आप अच्छा से अच्छा कम से कम करोड़पति नहीं बन पाओगे, लखपति तो बन जाओगे, ठीक है।
भाई क्या गलत बात है, है कि नहीं? जरूरी है भाई इतना जल्दी थोड़ी कोई करोड़पति बनता है कि नहीं। यहाँ पर देख सकते हैं perfect व्यू ऑफ मार्केट में लगभग एक साल पहले, मतलब जब चार सौ रुपये था तब से फॉलो किया जा रहा है। और यहाँ पर देख सकते हैं आपको demat account भी दिखाया गया था, मुझे अभी भी याद है ये स्क्रीनशॉट मैंने आपको बताया था तब लगभग यहाँ पर देख सकते हैं इसका प्राइस यहाँ पर कॉस्ट आपको बताया जा रहा था, देख सकते हैं four, four hundred thirty three rupees के आसपास खरीदा गया था हमारे यहाँ से। ये लगभग तीन सौ सैंतीस परसेंट का प्रॉफिट देखने को मिला था दीपक नाइट्रेट से। ये यहाँ पर देख लीजिए नीचे आपको प्राइस बताया जा रहा था और तब शेयर का प्राइस चला था one thousand eight hundred ninety eight rupees के आसपास। मैं आपको प्रूफ भी यहाँ पर दिखाया गया था। और उस demat account में प्रॉफिट एंड लॉस नीचे में दिखाया जाता है, नीचे में ऊपर आपको प्राइस दिखाया जाता है कितना में आपने खरीदा और कितना वहाँ पर जो है आपने अभी करंट प्राइस कितना चल रहा है वो आपको वहाँ पर बताया गया था, सही है। अभी देखोगे तो क्वार्टर रिजल्ट आता है, याद रखो इस बार का तो क्वार्टर रिजल्ट आ जाता है, हर बार क्वार्टर रिजल्ट कंपनी काफी अच्छा परफॉर्म करके दिखाती है। जब भी ये जो नेक्स्ट क्वार्टर रिजल्ट आने वाला रहेगा ना, मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ, तैयार रहिएगा। तो कुछ दिन पहले इस स्टॉक को खरीद के रखो, ये आपको काफी अच्छा प्रॉफिट देने की कोशिश करेगा। पहले कुछ दिन पहले खरीद के रखो, अगर भूल जाओगे तो नुकसान हो जाएगा, है कि नहीं, क्योंकि भाई ध्यान में नहीं रखोगे तो स्टॉक निकल जाएगा ना अपने हाथ से।
और अगर आप इसी तरीके से अच्छा खासा प्रॉफिट करना चाहते हो, कौन सा ऐसा स्टॉक है जहाँ पर अगर मोटा पैसे भी लगाते हो तो नुकसान नहीं होगा, तो यहाँ पर आपको इसी तरीके से नॉलेजेबल पोर्टफोलियो बना के बताया जाता है। अगर आप इसी तरीके से बड़ा मुनाफा करना चाहते हो तो क्या दिया जाता है, यहाँ पर आपको नॉलेजेबल पेड पोर्टफोलियो दिया जाता है। ये फ्री नहीं होता, सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये फ्री नहीं होता, नॉलेजेबल पेड पोर्टफोलियो होता है। अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, ऊपर में जो नंबर दिया गया है ये कॉन्टैक्ट नंबर है, केवल एक मिस कॉल मारिए, यहाँ से आपको कॉन्टैक्ट कर लिया जाएगा। और नहीं किया गया तो नीचे दिए गए नंबर पर आप व्हाट्सअप कर दीजिए, यहाँ से फिर आपको कॉन्टैक्ट कर लिया जाएगा। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, अपने डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हैं तो आप अपने डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो। यहाँ पर आप एनएससी, बीएसई, म्यूचुअल फंड कुछ भी खरीद सकते हो, कोई टेंशन की बात नहीं है। और सबसे बड़ी जो चीज़ है भाई, यहाँ का जो चार्जेस वगैरह हैं वो बहुत छोटे छोटे। डीमेट अकाउंट तो फ्री है, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंटरडे में जो हर जगह देखने को मिलता है। एंजल अब एंजल वन बन चुका है भाई, नंबर वन स्टॉक ब्रोकर सबको देखने को मिला। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपने डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, कोई भी स्टॉक खरीदने और बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करना मत भूलिएगा, क्योंकि ये स्टॉक मार्केट है भाई, मैं पहले बता देता हूँ, कुछ भी हो सकता है। और खुद का भी रिसर्च करो, तभी आपको कॉन्फिडेंस देखने को मिलेगा यहाँ पर आपको।